Second, open your science book and open page number sixty five. तो बच्चे पेज नंबर सिक्सटी फाइव में हम पढ़ रहे थे the sun and shadows. इसमें हमने सूरज के बारे में पढ़ी थी और परछाई के बारे में पढ़ी थी। अब आप निकालिए page number sixty nine. Page number sixty nine में आपकी एक्सरसाइज है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन. इसमें आपके सिक्स क्वेश्चन है, इनको आज हम अपनी नोटबुक में करेंगे। तो आप अपनी नोटबुक निकालिए, नोटबुक में आज की डेट डालिए थर्टी और चैप्टर नेम लिखिए द सन एंड shadows. इसमें क्वेश्चन पहला है बच्चा, what does the sun give us, यानी कि सूरज हमको क्या देता है। तो इसका आंसर है the sun give us heat and light. सूरज हमको क्या देता है? प्रकाश और हमें गर्मी देता है। Question two, what is the sun made of? Sun किससे बना है? तो the sun made of hot gases, hot gas से मिलकर सन बना हुआ है। Question third, why does the sun look so small? हमको सूरज छोटा क्यों दिखाई देता है? तो इसका answer, the sun look so small because it very far away from us. ये हमसे कहाँ है? हमसे बहुत दूर है। सूरज क्या है? बहुत दूर है हमसे, इसलिए वो हमको क्या दिखाई देता है? छोटा दिखाई देता है। अगर हम हमसे कोई चीज़ बहुत दूर होगी तो हमको क्या दिखाई देगी? छोटी दिखाई देगी, और पास की चीज़ हमको बड़ी दिखाई दे देगी। Question fourth, why is shadow formed? परछाई क्यों पड़ती है? कैसे क्यों पड़ती है? क्यों पड़ती है? When something comes in the way of light. जब लाइट के आगे कोई चीज़ आती है तो उसकी क्या पड़ जाती है? परछाई पड़, पड़ जाती है। तो when something comes in the way of light a shadow is formed. तब क्या बनती है? परछाई बनती है। आगे करते हैं question five, at what time of the day are shadow longer? किस टाइम शैडो परछाई लंबी पड़ती है? तो answer, in the morning and evening shadows are longer. सुबह और शाम को परछाई क्या पड़ती है? लंबी होती है, हमारी छाया हमको लंबी दिखाई देती है। Question six, at what time of the day are shadow shorter? किस टाइम जो परछाई होती है वो छोटी होती है? तो इसका आंसर होगा at noon of the day shadows are shorter. दिन के टाइम शैडो क्या होती है? छोटी होती है। तो इसके ओनली सिक्स क्वेश्चन है, अभी हम सिक्स क्वेश्चन करेंगे। ये देखिए हमारे सिक्स क्वेश्चन थे, ये हमने सिक्स क्वेश्चन नोटबुक में करेंगे और बाकी की एक्सरसाइज हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो आज आप इतना ही करेंगे, ये आपके सिक्स क्वेश्चन। ओके।